RAJASTHAN अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट 2021 के पेपर लीक और अन्य अनियमितताओं की जांच सीबीआई से कराई जाए, इसको लेकर भारतीय जनता युवा मोर्चा ने कलेक्ट्रेट पहुंचकर विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही राज्यपाल के नाम ज्ञापन जिला कलेक्टर को सौंपा। विधायक वासुदेव देवनानी, भारतीय जनता युवा मोर्चा शहर जिला अध्यक्ष राहुल जायसवाल सहित कार्यकर्ताओं ने राज्यपाल के नाम सौंपे ज्ञापन में कहा कि RAJASTHAN अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट 2021 में हुई अनियमितताओं के माध्यम से RAJASTHAN सरकार द्वारा लगभग 28 लाख अभ्यर्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का काम किया है। परीक्षा के पहले ही प्रश्न पत्र की प्रति कई अभ्यर्थियों को तत्कालीन शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा के गैर जिम्मेदाराना कृत्य के कारण सरकारी कर्मचारियों व कांग्रेस कार्यकर्ताओं के माध्यम से उपलब्ध कराई गई। आपराधिक मामला दर्ज होने पर एसओजी द्वारा अनुसंधान में पेपर लीक होना माना जा रहा है, लेकिन मुख्य आरोपी का पता नहीं लगाया जा सकता है। एसओजी मुख्य आरोपी को पकड़ने के बजाय उसके खिलाफ सबूत मिटाकर बचाने का प्रयास कर रही है। अतः इस प्रकरण की जांच सीबीआई से कराई जाए।
शुरू से ही संदेह के घेरे में रही, लेकिन पिछले दिनों एसओजी ने जांच करके जो साबित कर दिया और घोषणा कर दी कि यह पेपर आउट हुआ है। और पेपर आउट होने के जो दो मुख्य बिंदु हैं, तीन, वो स्पष्ट हैं कि सारे RAJASTHAN के अंदर पेपर्स के कोऑर्डिनेटर सरकारी अधिकारियों को बनाया गया, एडीएम को बनाया, कि एसडीएम को बनाया, सरकारी अधिकारी। केवल जयपुर ही है जहाँ पे राजीव स्टडी सर्कल, जो कि कांग्रेस से जुड़े हुए अध्यापकों का, प्राध्यापकों का एक समूह है, उनके लोगों को ही इन्होंने कोऑर्डिनेटर बनाया और वह प्राइवेट कोऑर्डिनेटर केवल जयपुर में बनाया। पेपर भी सारे RAJASTHAN में थानों और पुलिस कस्टडी में रखे गए, लेकिन जयपुर के अंदर ये पेपर अपने वहाँ शिक्षा संकुल के अंतर्गत रखे गए। वहाँ कोई सीसी कैमरा नहीं लगाए गए। दसवीं बारहवीं की परीक्षा होती है तो ये सीसी कैमरा लगाए जाते हैं, ये सीसी कैमरा नहीं लगाए गए। और वहाँ से साबित हो गया कि पेपर वहाँ से एक लिफाफे में से एक पेपर निकला है। जब पेपर निकला है तो निश्चित रूप से इसमें भूमिका राजीव स्टडी सर्कल से जुड़े हुए अध्यापकों और उनसे ही जुड़े हुए व्यक्तियों पर जारी है, जिसके संरक्षक और मुख्य संरक्षक मुख्यमंत्री और सुभाष गर्ग जो कि मंत्री हैं RAJASTHAN मंत्रिमंडल में, ये इसके, अ, संरक्षक, मुख्य संरक्षक हैं। अतः हमारी मांग है कि यदि सही जांच होनी है तो एसओजी के बस का नहीं है, इसलिए यह जांच सीबीआई से कराई जाए और साथ ही इस पेपर को निरस्त करके दोबारा कराया जाए ताकि RAJASTHAN के 26 लाख विद्यार्थियों युवाओं के साथ न्याय हो सके। आज भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चे ने कलेक्ट्रेट के बाहर जोरदार प्रदर्शन किया और गहलोत पेपर मार्ट की ओर से पेपर आउट था, वो पेपर लेकर के घूम रहे थे कि खुला पेपर है, चाहे जो कोई जितने में ले जाओ। उसके बाद हमने कलेक्टर को ज्ञापन दिया है, कलेक्टर से भी ये मांग की है कि इस मांग को सरकार तक पहुंचाए और यदि सरकार नहीं पहुंचाएगी तो ये आंदोलन लगातार जारी रहेंगे जब तक सरकार सीबीआई जांच की घोषणा नहीं करेगी।
जैसे कि पूरे RAJASTHAN को पता है, पूरे RAJASTHAN के युवाओं को पता है कि जो रीट परीक्षा पेपर लीक हुआ है, जो पेपर आउट हुआ है, उसका जो प्रकरण और जो ये पूरा कांग्रेस सरकार द्वारा जो ये चल रहा है, इसके नाते आज युवा मोर्चा ने कलेक्ट्री पे आके ज्ञापन दिया है। जब से सरकार आई है, जब से कांग्रेस सरकार RAJASTHAN में आई है, तब से लेके अभी तक उन्होंने सबसे पहले युवाओं के नाम पे वोट मांगे। उसके बाद में जब वो सत्ता के अंदर आए, आने के बाद में उन्होंने युवाओं के साथ में किस तरीके से पूरे RAJASTHAN में प्रकरण चल रहे हैं, कभी किसी वाल्मीकि समाज के लड़के के साथ हत्या, कभी रेप के जो केसेस आ रहे हैं, वो कांग्रेस सरकार के अंदर ये काले कारनामे शुरू से होते आ रहे हैं। पहले उन्होंने युवाओं के नाम पर वोट मांगे, जब उनको वोट मिले वो सत्ते में आए तो उन्होंने कहा कि जो बेरोजगार है उनको भत्ता दिया जाएगा। बेरोजगार भत्ता तो दूर की बात है, रोजगार भी नहीं दिया किसी को। उसके बाद में अब ये पेपर लीक जो आउट हुआ है, रीट की परीक्षा का जो पेपर आउट हुआ है, इसके अंदर भी जो युवा हैं उन्होंने मेहनत करके इसमें तैयारी करी, लेकिन उसके बाद में उनको फलस्वरूप ये मिला कि उनका जो पेपर वो लीक हो गया, जो वहाँ पे पैसे दे के जो पेपर खरीदे गए थे और नए नए जो फिगर हैं वो सामने आ रहे हैं, कभी पाँच करोड़ कभी सात करोड़। तो कहीं ना कहीं एसओजी द्वारा ये बात बिल्कुल प्रूफ है कि जो पेपर है वो आउट हुआ है। तो युवा मोर्चा आज कलेक्ट्री के ऊपर ज्ञापन देना है कि सीबीआई की जांच होनी चाहिए और जो RAJASTHAN के युवा हैं इनको इस चीज़ के अंदर न्याय मिले। राहुल जायसवाल, युवा जिलाध्यक्ष।